Hello Doston, आप सभी को मेरे YouTube channel Tech Skyist में दिल से बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि दोस्तों आप अपने घर के मीटर को रिचार्ज कैसे करोगे, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो पे शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए, तभी आप दोस्तों आप अपने घर के मीटर को रिचार्ज कर सकते हैं, वो भी बहुत आसान तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन से इसको रिचार्ज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आइए जानते हैं कि हम मीटर को रिचार्ज कैसे करेंगे। तो दोस्तों मीटर को रिचार्ज करने से पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों हम प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, जो उस ऐप का नाम है Bihar Sugam Bihar Sugam Bihar Sugam smart meter, ठीक है। तो आपको ऐसे सर्च लेना है। सर्च लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए दो नंबर पे आ जाएगा, जो मैंने पहले से इसको इंस्टॉल करके रखे हुए हैं। तो दोस्तों आपको ओपन करना है, इसको इंस्टॉल करके आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ पेज ओपन होगा। तो दोस्तों ये नीचे में दिखाई देगा क्विक रिचार्ज, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप दोस्तों इस पर क्लिक करोगे तो दोस्तों आप जिस मीटर को रिचार्ज करना चाहते हैं उस मीटर का कंज्यूमर नंबर होता है, ठीक है। तो दोस्तों आपको उस कंज्यूमर नंबर को यहाँ पे टाइप करना है, यानी डालना है। दोस्तों उस मीटर पे ही लिखा होगा कंज्यूमर नंबर, उसी कंज्यूमर नंबर को यहाँ पे आपको डालना होगा। तो चलिए दोस्तों हम उस कंज्यूमर नंबर को यहाँ पे टाइप करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने कंज्यूमर नंबर को सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपका अमाउंट, यानी आप दोस्तों कितना का ऐड कैश, यानी सॉरी इसमें रिचार्ज करना चाहते हैं वही ऐड कैश होता है। तो दोस्तों आप जितना का ऐड कैश करना चाहते हो उतना पे आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो चलिए हमको तीन सौ को करना है, तो तीन सौ को टाइप करेंगे। और यहाँ नीचे में दोस्तों आपको दिखाई देगा प्रोसेड का ऑप्शन। तो दोस्तों आपको इस पर प्रोसेड पे क्लिक करना है। जैसे आप दोस्तों इस प्रोसेड पे क्लिक करोगे, प्रोसेड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों जिस भी व्यक्ति का उस मीटर का नाम होगा वही उसी व्यक्ति का यहाँ पे नाम शो करेगा, यानी जिस व्यक्ति से वो मीटर होगा उस व्यक्ति का यहाँ पे नाम शो करेगा, ठीक है। और यहाँ पे उसका कंज्यूमर नंबर है। तो दोस्तों यहाँ ऊपर में देखिए दिखाई दे रहा होगा पिया बिल, उसी पे आपको रहने देना है, ऊपर वाला पे, दो नंबर पे नहीं करना है, ठीक है। ऊपर वाले पे ही रहने देना है। और यहाँ नीचे में दिखाई देगा प्रोसेड का ऑप्शन, ठीक है। तो दोस्तों आपको इस प्रोसेड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने फिर से कुछ पेज ओपन होगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सबसे नीचे वाले में आपको दिखाई देगा यूपीआई का ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन है। तो दोस्तों आपको यूपीआई पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऐसे आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरह आना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने यूपीआई आईडी को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ अपने यूपीआई आईडी को सेलेक्ट करते हैं। तो यूपीआई आईडी दोस्तों कहाँ से लाएंगे, तो दोस्तों आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जिस चीज़ से इसको रिचार्ज करना चाहते हैं उसी चीज़ को आपको यहाँ पे यूपीआई लाना है। तो चलिए दोस्तों हम फ़ोन पे से इसको इसको करना चाहते हैं तो हम फ़ोन पे को यहाँ पे यूपीआई आईडी लाएंगे। चलिए हम फ़ोन पे का यूपीआई यहाँ पे आईडी डालते हैं।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं फ़ोनपे का यूपीआई आईडी यहाँ पे डाल चुका। अब चलिए नीचे में दिखाई देगा मेक पेमेंट का ऑप्शन, ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ समय आपका नेट चलेगा, ठीक है, यानी सेकंड चलेगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए हम यहाँ से फ़ोन पे के पास अब चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, वो 300 जो आप दबे थे यहाँ पे शो कर रहा है। तो दोस्तों पे करने के लिए नीचे में पे का ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पे पे क्लिक करना है, ठीक है। पे पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिखाई देगा फिर से पे का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे अपने फ़ोन पे का जो कोड रखे होंगे वो कोड डालकर यहाँ से आप उसको रिचार्ज कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो आपका मीटर रिचार्ज हो चुका। दोस्तों कुछ समय के बाद यानी 10 या 15 मिनट के बाद आपका घर में लाइट चला आएगा और आपका मीटर भी रिचार्ज हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इतना ही तक हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you so much.